अब्सक्राइब बच्चों उम्मीद है कि आप सब खेरियस से होंगे मैं हूँ आपकी इंग्लिश राइटिंग की टीचर नर्सरी किलास की सारे बच्चे बुक लें सब बच्चों ने बुक लिया ओपिन करें पेस्ट नंबर 21 पेज नंबर 21 ओपिन करें सब पेज नंबर 21 पे हम क्या करेंगे लेक्चार नंबर 6 स्टार्ट करेंगे हम ठीके Say and Trace मतलब कहें और Trace करें किसको E को E for Elbow E for Elbow E for Empty E for Empty E for Elbow Elbow माने Pony E for Empty Empty माने Khali अब हम क्या करेंगे अब हम इसको Trace करना सिखेंगे साहिए बच्चो तो सारे बच्चे Pencil लें और मेरे साथ साथ Trace करें E को E और साथ साथ पढ़ते भी जाएं E E for Elbow E for Elbow E for Elbow सही बच्चो आप Trace करें क्या पढ़ा हमने E for Elbow E for Empty Page No.21 पे हमने E सिखा E for Elbow E for Empty अब हम पढ़ेंगे अब सारे बच्चे ओपिन करें Page No.22 Page No.22 ओपिन करें सब यह बेटा आपके क्लास पर के Page No.22 पे Say, Trace and Write मदलब कहें Press करें और लिखें किसको? E को E E और कहते भी जाएं सारे बचे पेंसिल लें और मेरे साथ साथ लिखते जाएं E E E E4 Elbow हमने सीखा पीछे E 22 Page No.22 पे Lecture No.6 पे यह आपका क्लास पर कैसा है यह बचो? यह मैंने उपर लिखा है नीचे आपको खुद लिखना है ठीक है? अब हम आएंगे Page No.23 पे Page No.23 ओपिन करें सब यह आपका Homework के Page No.23 पे Say and Write मलब कहें और लिखें किसको? E को तो सारे बचे पैंसल लें और मेरे साथ साथ लिखना शुरू करें E E E तो बचो पैंसल लो और लिखो E क्या सीखा आपने? E for Elbow E for Empty तो यह आपका Classwork भी था और यह आपका Homework है ठीक है? Page No.23 पे और नीचे आपको खुद लिखना है साहिए सारे बचे ओपिन करें Page No.24 24 ओपिन करें सब Say and Match मतलब कहें और Match करें Say the sound E Match the correct picture with letter E Letter E के साथ हमें जो सही तस्वीर है हमें उसको Match करना है साहिए यह जो E है E से क्या आता है? E for Elbow साहिए E for Elbow E for Egg साहिए सब बचे मेच करें E letter को E के साथ और Elbow के साथ और हम यह करना है E for Elephant साहिए सारे बचे पेंसिल लें और मेच करें जैसे जैसे मैंने मेच किया है E for Elbow हमें पलते भी जाना है और मेच भी करना है साहिए E for Elbow E for Egg E for Elephant पेस नबर 24 पे हमने क्या सीखा E E later को मेच करना सीखा साहिए E for Elbow E for Egg E for Elephant अब वो सारे बचे पेंसिल पेस नबर 25 पेस नबर 25 पेस नबर 25 पेसिल किया सब ने Say and Trace मतलब कहें और Trace करें किसको F को F for Face F for Face F for Face जैसे जैसे मैं पल्टी जारी हूँ आप भी मेरे साथ वेसे वेसे पल्टे जाएं F for Fire F for Fire F for Fire F for Face Face माने चेहरा F for Fire Fire माने आग सभी है तो सारे बचे पेंसिल लें और मेरे साथ साथ Trace करें F को जैसे जैसे मैं कर रही हूँ आप भी मेरे साथ वेसे वेसे करते जाएं साहिए बेटा F को हम Trace कर रहे हैं साहिए F और हमें साथ में पढ़ते भी जाना है F F कितनी लाइनों पर आता है F आता है उपर की तीन लाइनों पर F सारे बचे पेंसिल लें और Trace करें F को F F F for Face F for Face F for Fire F for Fire F for Face Face मने चेहरा F for Fire Fire मने हमने क्या सिखा हमने कहना भी सिखा और हमने Trace भी करना सिखा किसको F को F F F F Page नबर 25 पे हमने F को कहना भी सिखा और Trace भी करना सिखा Page नबर 26 Page नबर 26 आप आप इन करें बेटा यह आपको किलासफर के जाए हो मैं आपको अभी करवाँगी Say, Press and Write मतलब कहें पैंसिल गुमाएं और लिखें किस पैंसिल गुमाएं F को सही है सारे बचे पैंसिल लें और में साथ साथ ट्रेस करें और लिखें F को F और पढ़ते भी जाएं साथ साथ F सही है बेटा आपको पता है F कितनी लाइनों पर आता है F आता है उपर की तीन लाइनों पर F F यह फर्स्ट लाइन मैंने लिखी है और आपको यह काम घर पे करना है सही है यह आपकर किलास पर किये Say, Trace and Write मतलब किया हमने किसको ट्रेस किया F को Page No.26 पर सही है F F F मतलब लिखना भी है और पाइन भी है अब हम आएंगे Page No.27 पर Page No.27 ओपन करें सब Say and Write मतलब कहें और लिखें किसको F को तो बेटा यह आपका Homework के सही है F सारे बचे Pencil लें और लिखें F F F F ठीक है बटा 27 पेज नंबर पर हमने क्या सिका F F F तो यह आपका Homework सही है जो आपको चेक कराना है इसी हफते में हमारा Lecture No.6 हुआ Complete Page No.27 पर सही है बटा अपना ख्याल रखना Close your books अपना ख्याल रखना अपने प्यारों का ख्याल रखना और हम फिर मिलेंगे नए लेक्चर के साथ अलाव एफ आपको अपना ख्याल रखना लेक्ष्ट अपना ख्याल रखना